Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे International Organizations और उनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि आपको इस लेक्चर को क्यों देखना चाहिए। तो पहली बात यह है कि इस लेक्चर को देखने के बाद आपकी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के पूरे यूनिट की रिवीजन हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि आपके यह लेक्चर देखने के बाद टेन मार्क्स पक्के हो जाएंगे। और तीसरी बात यह है कि आपका टाइम सेव होगा, क्योंकि आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में और कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही यूट्यूब पर कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगी। क्वेश्चन नंबर वन बेस्ड है United Nations के ऊपर, यानी कि इसमें आपको United Nations के बारे में सही स्टेटमेंट को चूज करना है। तो ये रही आपके पास स्टेटमेंट्स, जिसमें पहली है India sign to UN on 26 June 1945, the United Nations was born at the San Francisco conference. तीसरा है ओरिजिनली यूएन हैड 51 मेंबर स्टेट्स। और वहीं चौथा है कि डैग हैमरस्कोल्ड ने कहा UN as a weird Picasso abstraction. वहीं पांचवा है UN General Assembly resolution 2832 declared Indian Ocean as a zone of peace. तो ये है आपके पास चारों ऑप्शंस। आप वीडियो को पॉज करके सोच समझकर इसका आंसर दीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, क्योंकि सारी की सारी स्टेटमेंट्स सही है। अब हम United Nations के बारे में डिटेल में और आसान भाषा में समझ लेते हैं। तो पहला पॉइंट ये है कि इंडिया ने 26 जून 1945 को यूएन पर साइन किए और इंडिया 30 अक्टूबर 1945 को United Nations का मेंबर बन जाता है। और ख़ास बात यह है कि United Nations का जन्म होता है सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस में, जो कि 25 अप्रैल 1945 से 26 जून 1945 तक सैन फ्रांसिस्को में आयोजित की गई थी। और इसके ओरिजिनली जो मेंबर्स थे वे थे 51। वहीं नोट करने वाली बात यह भी है कि पोलैंड ने 15 अक्टूबर 1945 को यूएन चार्टर पर साइन किए थे। और जो यूएन जनरल असेंबली का रेसोल्यूशन है 2832, वह डिक्लेयर करता है Indian Ocean as a zone of peace. और एक इम्पोर्टेंट कोट आपको याद रखनी है जिसे डैग हैमरशोल्ड ने दी थी, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसमें इन्होंने कहा था कि when people, just people, stop thinking of the United Nations as a weird Picasso abstraction and see it as a drawing they made themselves. इसका मतलब ये है कि जो यूएन की जटिलता है उसकी तुलना इन्होंने पिकासो की जो अजीब यानी कि जो जटिल पेंटिंग है उसके साथ तुलना की थी।
अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि United Nations को स्थापित करने की दिशा में जो कॉन्फ्रेंसेस हुई थी वो क्या थी, उनका क्या रोल था। तो सबसे पहली जो कॉन्फ्रेंस स्थापित की गई थी या फिर आयोजित की गई थी उसका नाम था एटलांटिक कॉन्फ्रेंस, जहां पर एक इम्पोर्टेंट चार्टर का निर्माण किया गया था जिसे हम एटलांटिक चार्टर कहते हैं। तो इसकी डेट थी 9 से 12 अगस्त 1941 को और इसके की लीडर्स थे US President Roosevelt and British Prime Minister Churchill, जिन्होंने 14 अगस्त 1941 को अटलांटिक चार्टर को इशू किया था। और जो UNO की शब्दावली है इसको कॉइन किया था रूजवेल्ट ने अटलांटिक कॉन्फ्रेंस में। और ख़ास बात यह है कि रूजवेल्ट एंड चर्चिल ने एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल लिखा जिसका नाम है एटलांटिक चार्टर। और इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि 1 जनवरी 1942 को 26 देशों, जिनमें यूएस, यूके, यूएसएसआर और चाइना प्रमुख थे, इन्होंने अटलांटिक चार्टर को मान्यता दी। अब आप ये भी समझ लीजिए कि न्यू अटलांटिक चार्टर क्या है, क्योंकि ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो जो न्यू अटलांटिक चार्टर है इसको साइन किया था यूके के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन और यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन के द्वारा 10 जून 2021 को। और ख़ास बात यह है कि जो ये न्यू अटलांटिक चार्टर है, ये अटलांटिक चार्टर जिसको कि British prime minister Winston Churchill और अमेरिकन प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के द्वारा 1941 में साइन किया था, उसका ये एक न्यू वर्जन है। और इसके कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स है, जैसे to defend the principles and institutions of democracy and open societies, to remain united behind principles of sovereignty, territorial integrity and peaceful resolution of disputes. तीसरा है focus on collective security and international stability. और अगला है कि ये बात करता है कि जो क्लाइमेट चेंज है उसके ऊपर इंटरनेशनल एक्शन लिया जाना चाहिए। अगली ये बात करता है कि to continue building an inclusive fair climate friendly sustainable rules based economy. दूसरी इंपॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस का नाम आता है डम्बर्टन ओक्स कॉन्फ्रेंस। और जब हम बात करते हैं इस कॉन्फ्रेंस की तो ये हुई थी 21 अगस्त 1944 से 7 अक्टूबर 1944 तक। और ख़ास बात यह है कि जो वॉशिंगटन डीसी है वहाँ के एक डम्बर्टन ओक्स जगह पे ये हेल्ड हुई थी, यानी कि आयोजित की गई थी। इसी वजह से इसको डम्बर्टन ओक्स कॉन्फ्रेंस कहा जाता है। और ये बेस्ड थी international peace and security organisation पर। और ख़ास बात यह है कि इसने एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया United Nations को स्थापित करने की दिशा में। और ख़ास बात यह है कि इसको लेड किया गया, यानी कि जो ये आयोजित की गई थी कॉन्फ्रेंस, इसमें चार फोर यानी कि बिग फोर ने पार्टिसिपेट किया, यानी कि United States, United Kingdom, USSR and Republic of China ने पार्टिसिपेट किया था।
अगली कॉन्फ्रेंस का नाम आता है याल्टा कॉन्फ्रेंस। और जब हम बात करते हैं याल्टा कॉन्फ्रेंस की तो इसने भी UNO की स्थापना में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये शुरू होती है 4 फरवरी 1945 से और 11 फरवरी 1945 तक चलती है। और इसको बुलाया गया था, यानी कि आयोजित की गई थी बिग थ्री, यानी कि यूएस के president Roosevelt, British prime minister Churchill और जो प्रीमियर ऑफ सोवियत यूनियन हैं, यानी कि यूएसएसआर के जो प्रीमियर है जोसेफ स्टालिन, उनके द्वारा इसका आयोजन किया गया था। और याल्टा कॉन्फ्रेंस की खास बात यह है कि पांच देशों, यानी कि जिन्हें हम आज भी पी फाइव के नाम से जानते हैं, उनको वीटो पावर दी गई थी। वहीं अगली जो कॉन्फ्रेंस आती है इसका नाम है सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस और ये तो सबसे महत्वपूर्ण कॉन्फ्रेंस थी। ये चलती है 25 अप्रैल 1945 से 26 जून 1945 तक और इसमें 50 अलाइड जो नेशंस हैं इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। और UNO का जो चार्टर है इसी सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस में बनाया गया था। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बनता है, यहाँ से आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं कि जो UNO का चार्टर है वह किस कॉन्फ्रेंस में बनाया गया था, तो आपने याद रखना सैन फ्रांसिस्को कॉन्फ्रेंस। अब हम United Nations को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। तो पहली बात यह है कि यूएन चार्टर को साइन किया गया था 26 जून 1945 को। UNO की क्रिएशन हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। वहीं इंडिया ने यूएन को ज्वाइन किया था 30 अक्टूबर 1945 को और इसके ओरिजिनल मेंबर्स थे 51। वहीं खास बात यह कि पोलैंड ने यूएन चार्टर को साइन किया था 15 अक्टूबर 1945 को। यूएन का फर्स्ट मेंबर था चाइना, जो कि यूएन में 28 सितंबर 1945 को शामिल हुआ था। वहीं UNO का लास्ट मेंबर था साउथ सूडान, जो कि 14 जुलाई 2011 को यूएन में शामिल हुआ था। वहीं वर्तमान में यूएन के एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। वहीं secretary general of the United Nations है एंटोनियो गुटेरस, जो कि पोर्तुगीज मूल के हैं। वहीं यूएन का ऑब्जेक्टिव है the maintenance of international peace and security, the promotion of the wellbeing of the people in the world and international cooperation to these ends. United Nations के छह प्रमुख अंग हैं, जिनमें पहला अंग आता है United Nations जनरल असेंबली, दूसरा आता है United Nations सिक्योरिटी काउंसिल, तीसरा आता है United Nations ट्रस्टीशिप काउंसिल, चौथा आता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, पांचवा आता है UN economic and social council और छठा आता है United Nations सेक्रेटरिएट।
वहीं United Nations में पांच परमानेंट मेंबर हैं, जिनमें पहला आता है यूएसए, दूसरा आता है रशिया, तीसरा आता है फ्रांस, चौथा आता है यूके और पांचवा आता है चाइना। वहीं दूसरी तरफ यूएन की जो लैंग्वेजेज है यानी कि यूएन ऑफिशियल लैंग्वेजेज है, ये छः हैं, जिनमें पहली आती है अरबिक, दूसरी आती है चाइनीज़, तीसरी आती है स्पेनिश, चौथी आती है इंग्लिश, पांचवी आती है रशियन और छठी आती है फ्रेंच। अब हम United Nations के सेक्रेटरीज ऑफ जनरल को डिस्कस कर लेते हैं। तो इनमें पहला नाम आता है ट्रिगबेली का। तो ये पहले यूएन सेक्रेटरी जनरल रहे हैं जिनका टेन्योर रहा है 1946 से उन्नीस सौ बावन और ये नॉर्वे से बिलोंग करते थे। और ख़ास बात यह है कि ये जाने जाते हैं एसेशन प्लान के लिए जो कि 1950 में आया था और ये संबंधित था यूनाइटिंग फॉर पीस रेसोल्यूशन, जो कि यूएन का जो सेक्शन है 377 कैपिटल ए उससे ये जुड़ा था और इन्होंने वर्क किया था Kashmir issue and Korean war के लिए। वहीं दूसरा जो नाम आता है वो आता है डैग हैमरशोल्ड और ये यूएन के दूसरे प्रमुख यूएन सेक्रेटरी जनरल रहे हैं जिनका कार्यकाल यानी कि टेन्योर उन्नीस सौ तिरपन से 1961 तक रहा है। ये स्वीडन से बिलोंग करते थे और इन्होंने 1961 में नोबेल पीस प्राइज़ को गेन किया था, जो कॉन्गो क्राइसिस हुआ था उसके सेटलमेंट के लिए इन्हें ये मिला था और इन्होंने वर्क किया था Suez Canal and decolonisation of Africa. और ख़ास बात यह है कि इन्होंने यूएन को एक वेयर्ड पिकासो एब्स्ट्रैक्शन के रूप में देखा था। थर्ड जनरल का नाम आता है यूथांट। तो जो यूथांट है इनका टेन्योर रहा है उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ इकहत्तर और ये बर्मा से बिलोंग करते थे, यानी कि वर्तमान जो म्यांमार है वहाँ से बिलोंग करते थे और ये first Asian union secretary general हैं और इन्होंने वर्क किया था क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के लिए and establishment of peace keeping forces in Cyprus. वहीं चौथे जनरल्स का नाम आता है कर्ट वाल्डहेम। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्रेटरी जनरल रहे हैं जिनका कार्यकाल रहा 1972 से 1981 और ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते थे। इन्होंने काम किया resolve the problems of Namibia, Lebanon and Bangladesh operation. Next general का नाम आता है जेवियर पेरेज डी सिउलर। ये भी यूएन के पांचवें सेक्रेटरी जनरल रहे हैं जिनका कार्यकाल 1982 से 1991 तक रहा था। ये पेरू से बिलोंग करते थे और इन्होंने वर्क किया था for the peace in Cyprus, Afghanistan, negotiating for the independent of Namibia. वहीं यूएन के अगले सेक्रेटरी जनरल रहे हैं बुतरस बुतरस गाली। ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्रेटरी जनरल रहे हैं। इनका टेन्योर रहा है उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस ये इजिप्ट से बिलोंग करते थे और ये जाने जाते हैं एन एजेंडा फॉर पीस, जो कि 1992 में इन्होंने दिया था। और इसमें आप इसको क्रम के अनुसार याद रखें, यानी कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में इसे याद रखें, क्योंकि एग्जाम में इसे बार बार पूछा जाता है। तो जो एन एजेंडा फॉर पीस है, इसमें इन्होंने सबसे पहले बात की थी प्रिवेंटिव डिप्लोमेसी की। दूसरे नंबर पे इन्होंने बोला कि इसके बाद पीस मेकिंग आती है, फिर पीस मेकिंग के बाद पीस कीपिंग आती है और पीस कीपिंग के बाद लास्ट में पीस बिल्डिंग आती है। और इन्होंने कहा था कि I am super beggar. United Nations के अगले इम्पोर्टेंट सेक्रेटरी जनरल का नाम है कोफी अन्नान। और जब हम बात करते हैं इनकी, तो ये भी United Nations के बहुत ही महत्वपूर्ण सेक्रेटरी जनरल रहे हैं, जिनका कार्यकाल उन्नीस सौ सतानवे से 2006 तक रहा था। ये घाना से बिलोंग करते थे और इन्होंने काम किया था एड्स, ट्यूबरक्लोसिस और मलेरिया जैसी गंभीर बीमारियों के अगेंस्ट लड़ने के लिए ग्लोबल फंड को स्थापित करने में। वहीं इन्होंने 2005 में पीस बिल्डिंग कमीशन और ह्यूमन राइट्स काउंसिल की स्थापना की। इन्होंने UNO में सुधार की बात की और 2001 में इन्होंने नोबेल पीस प्राइज़ को गेन किया। वहीं यूएन के अगले इम्पोर्टेंट सेक्रेटरी जनरल का नाम आता है बान की मून। तो इनका टेन्योर रहा है 2007 से 2016। ये साउथ कोरिया से बिलोंग करते हैं और नोट करने वाली बात यह है कि ये first secretary general of East Asian है, वहीं second Asian after U Thant secretary general है। और इनकी की अचीवमेंट है कि इनकी ही अध्यक्षता में 2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ था। United Nations के नाइन्थ सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंटोनियो गुटेरेस। तो इनका टेन्योर रहा है 2016 से, यानी कि वर्तमान समय में भी ये ही यूएन के सेक्रेटरी जनरल है और ये पोर्तुगीज़ मूल के हैं, यानी कि पोर्तुगल से बिलोंग करते हैं। और ये ऐसे पहले secretary general of the UN हैं जो कि UNO की स्थापना के बाद ही जन्मे, यानी कि जिनका जन्म यूएन की स्थापना के बाद ही हुआ था। अब हम United Nations की कुछ इम्पोर्टेंट स्पेशलाइज्ड एजेंसीज को देख लेते हैं। तो इनमें पहला नाम आता है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन का। इसकी स्थापना होती है 16 अक्टूबर 1945 को और इसका हेडक्वार्टर है इटली के रोम पर। वहीं दूसरा जो एजेंसी आती है इसका नाम है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना होती है 4 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को और इसका हेडक्वार्टर है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। वहीं अगली एजेंसी आती है international fund for agricultural development और इसकी स्थापना होती है 15 दिसंबर 1977 को और इसका हेडक्वार्टर है इटली के रोम में।
UNO की अगली स्पेशलाइज्ड एजेंसी का नाम है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना होती है 11 अप्रैल 1919 को। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। और ख़ास बात यह कि ये फर्स्ट और ओल्डेस्ट स्पेशलाइज्ड एजेंसी है UNO की। वहीं अगली एजेंसी का नाम है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना होती है 17 मार्च 1948 को। इसका हेडक्वार्टर है यूके के लंदन में। वहीं अगली एजेंसी का नाम है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और इसकी स्थापना होती है 27 दिसंबर 1945 को और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। United Nations की अगली एजेंसी का नाम है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। इसकी स्थापना होती है 17 मई 1965 को एज इंटरनेशनल टेलीग्राफ यूनियन के रूप में। वहीं इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में और अगली एजेंसी का नाम आता है UNESCO. तो UNESCO की स्थापना होती है 16 नवंबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर है फ्रांस के पेरिस में और इसका पूरा नाम है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. वहीं अगली एजेंसी का नाम आता है United Nations Industrial Development Organization. इसकी स्थापना होती है 17 नवंबर 1966 को और इसका हेडक्वार्टर है ऑस्ट्रिया के वियना में। United Nations की अगली एजेंसी का नाम आता है वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन। तो इसकी स्थापना होती है 1 नवंबर 1975 को। इसका हेडक्वार्टर है स्पेन के मैड्रिड में। वहीं अगली एजेंसी का नाम आता है यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन। वहीं इसकी स्थापना हुई थी 9 अक्टूबर 1874 को। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के बर्न में। वहीं अगली एजेंसी का नाम आता है World Bank ग्रुप। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 4 जुलाई 1944 को और इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए। नेक्स्ट एजेंसी का नाम आता है WHO. तो इसकी स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 को और इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। वहीं अगली एजेंसी का नाम आता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना होती है 14 जुलाई उन्नीस को और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। वहीं अगली संस्था का नाम आता है वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना होती है 23 मार्च 1950 को और इसका हेडक्वार्टर भी स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। अब हम इंडिया एंड United Nations के रिलेशंस को अच्छे से समझ लेते हैं। तो पहली प्रमुख बात यह है कि इंडिया अटलांटिक चार्टर पर साइन करता है 26 जून 1945 को और इंडिया UNO को ज्वाइन करता है 30 अक्टूबर 1945 को। वहीं रामास्वामी मुदलियर व वीटी कृष्णामाचारी ने इंडिया की ओर से अटलांटिक चार्टर पर साइन किए थे। और इंडिया यूएन की जितनी भी स्पेशलाइज्ड एजेंसीज है, ऑर्गेनाइजेशन है, उनका मेंबर है। और इंडिया का ये भी मिशन है कि उसे United Nations की परमानेंट मेंबरशिप मिले और इस मिशन के लिए, यानी कि जो परमानेंट रिप्रेजेंटेशन है, इस मिशन के लिए इंडिया की यूएन जो एम्बेसडर है उनका नाम है रुचिरा कंबोज, जो कि जुलाई 2022 को अपॉइंट की गई थी। अब हम इंडिया एंड United Nations के बारे में कुछ और की फैक्ट्स देख लेते हैं। तो पहला फैक्ट ये है कि Vijay Lakshmi Pandit United Nations General Assembly की एट्थ प्रेसिडेंट व फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट रही है पूरी दुनिया में और इनका कार्यकाल रहा था उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौवन तक। वहीं एस राधाकृष्णन ने UNESCO में इंडिया को रिप्रेजेंट किया 1946 से उन्नीस सौ बावन तक। वहीं 1956 में मौलाना आज़ाद ने UNESCO के प्रेसिडेंट के रूप में अपनी सेवा दी, जिसकी कॉन्फ्रेंस नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। वहीं अमृत कौर 1950 में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त होती है। वहीं जून उन्नीस सौ सैंतालीस में श्री जगजीवन राम ने जो इंडियन डेलीगेशन है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कॉन्फ्रेंस का, उसका प्रतिनिधित्व किया था, जो कि जेनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित हुई थी। वहीं विनय रंजन सेन फर्स्ट एशियन रहे हैं जिन्होंने United Nations Food and Agricultural Organization को हेड किया था, उसका नेतृत्व किया था और ये रहे हैं 1956 से उन्नीस सौ सतासठ। वहीं दूसरी तरफ विजय के Nambiar UN general secretary Ban Ki moon के डी फैक्टो कैबिनेट चीफ रहे हैं और ये रहे हैं जनवरी 2007 से लेकर फरवरी 2012 तक। वहीं दूसरी तरफ इनके ही भाई सतीश नाम्बियार भी फॉर्मर यूगोस्लाविया के लिए चलाए गए एक इम्पोर्टेंट मिशन जिसका नाम था यूएन प्रोफोर, उसके चीफ कमांडर एंड हेड रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं इंडियन जजेस in the International Court of Justice. तो इंडिया की ओर से पहले जो जज रहे हैं इनका नाम है बी एन राव और ये उन्नीस सौ बावन तिरपन में रहे हैं। दूसरे जज का नाम है नरेंद्र सिंह और ये 1973 से 88 रहे हैं। तीसरे जज का नाम है आर एस पाठक और ये उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे में रहे हैं। वहीं अगले जज का नाम है दलवीर भंडारी जो कि 2012 में रहे थे। अब हम ये भी देख लेते हैं कि इंडिया कब कब United Nations का नॉन परमानेंट मेंबर बना है। तो पहली बार इंडिया उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बना था, दूसरी बार उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, वहीं तीसरी बार उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में, चौथी बार उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में, पांचवीं बार उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में, वहीं छठी बार उन्नीस सौ इक्यानवे में बानवे में, वहीं सातवीं बार 2011-12 में, वहीं आठवीं बार 2021-22 में इंडिया यूएन का नॉन परमानेंट मेंबरशिप बना था। लेकिन नोट करने वाली बात यह है कि यूएन का सबसे ज़्यादा बार बनने वाला जो देश है, जो नॉन परमानेंट मेंबर बना है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का, उसका नाम जापान है और ये बारहवीं बार बनने वाला है। क्वेश्चन नंबर सेकंड बेस्ड है ASEAN के ऊपर। तो इस क्वेश्चन में आपको ASEAN के बारे में जो रॉन्ग यानी कि फॉल्स ऑप्शन है उसको चूज करना है। तो ये रहे आपके options A, B, C and D. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वह बी होगा। अब हम ASEAN को डिटेल में समझ लेते हैं ताकि आपकी अच्छे से एग्जाम में हेल्प हो जाए। तो ASEAN की स्थापना होती है 8 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ को और इसके चार्टर को एडॉप्ट किया जाता है 16 दिसंबर 2008 को। ASEAN की स्थापना की गई थी पांच देशों के द्वारा, जिनके नाम है Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. और इसका मोटो है one vision one identity one community. और 8 अगस्त को जाना जाता है ASEAN डे के रूप में। और ASEAN का जो सेक्रेटरीट है वो है जकार्ता इंडोनेशिया में। और ASEAN को जाना जाता है फ्लाइंग वीज के रूप में। और एआरएफ यानी कि ASEAN रीजनल फोरम की स्थापना 1994 को हुई थी। इंडिया इसका परमानेंट पार्टनर बना था 1996 को और इसका पूरा नाम है association of South East Asian Nations. और 1995 में जो ASEAN कंट्री है उन्होंने साउथ ईस्ट एशिया को न्यूक्लियर फ्री जोन घोषित किया था। और 1997 में जो ASEAN विजन 2020 है उसको अडॉप्ट किया गया था। और 2002 से इंडिया ने ASEAN के साथ समिट शुरू की। और ख़ास बात यह है कि 1992 में India regional negotiating associate member बना था ASEAN कंट्रीज़ के साथ। वहीं दूसरी तरफ 2015 में ASEAN कम्युनिटी को लॉन्च कर दिया जाता है। और ASEAN जो कम्युनिटी है इसके तीन इंपॉर्टेंट पिलर्स है, जिनमें पहला है ASEAN पॉलिटिकल सिक्योरिटी कम्युनिटी, दूसरा है ASEAN इकोनॉमिक कम्युनिटी और तीसरा है ASEAN सोशियो कल्चरल कम्युनिटी। वहीं दूसरी तरफ नोट करने वाली बात यह भी है कि ASEAN प्लस वन जो है इसमें ASEAN के साथ कई देशों जैसे China, India, Japan, South Korea और यूएस के अलग-अलग समिट, अलग-अलग बैठकें होती है। वहीं ASEAN प्लस थ्री में ASEAN के साथ चाइना, जापान, साउथ कोरिया के रिलेशंस है। वहीं ASEAN प्लस सिक्स में ASEAN के साथ India, Japan, Australia, New Zealand और साउथ कोरिया और चाइना के ASEAN के साथ रिलेशंस हैं, यानी कि बैठकें होती है, समिट्स होती हैं।
अब हम ASEAN के कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स को देख लेते हैं। तो इनमें पहला जो ऑब्जेक्टिव है यानी कि उद्देश्य है वो है जो इकोनॉमिक ग्रोथ है या फिर सोशल प्रोग्रेस है और जो कल्चरल डेवलपमेंट है इस रीजन का और जो कम्युनिटी है उसको पीसफुल बनाना, उसका इसमें डेवलपमेंट करना है। दूसरा है जो रीजनल पीस है या फिर स्टेबिलिटी है उसको बढ़ावा देना है। वहीं तीसरा है जो एक्टिव कोलैबोरेशन है, जैसे economic, social, cultural, technical, scientific and administrative fields में उसको बढ़ावा देना और साउथ ईस्ट एशियन जो स्टडीज़ हैं उसको भी बढ़ावा देना। वहीं जो क्लोज एंड बेनिफिशियल कोऑपरेशन है with existing international and regional organizations, यानी कि जितने भी रीजनल और International Organizations हैं उनके साथ सहयोग करना, उनके साथ इस तरह का सहयोग करना कि जिससे सभी को फ़ायदा हो। क्वेश्चन नंबर थ्री बेस्ड है European Union के बारे में। तो इस क्वेश्चन में आपको European Union के बारे में जो ट्रू स्टेटमेंट्स हैं उनको चूज करना है। जैसे आपके पास कुछ स्टेटमेंट्स दे रखी है जिनमें पहली है European Union founded on 1 November 1993 through the Maastricht Treaty. दूसरी स्टेटमेंट है the emergence of the European Union can traced back to the rise of European steel and coal community 1952। तीसरी स्टेटमेंट है in 2012 European Union got Nobel Peace Prize for the promoting peace and democracy in Europe. और चौथी स्टेटमेंट है thirty first January celebrated as Brexit Day. तो ये है आपके पास सारे के सारे ऑप्शन। आपको जो भी लगता है कि जो जो स्टेटमेंट्स सही है उनको आप ध्यान से चूज कीजिए और करेक्ट आंसर पर क्लिक कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट्स ट्रू है। अब हम European Union के बारे में डिटेल में समझ लेते हैं। तो European Union की स्थापना मास्ट्रिस्ट ट्रीटी के द्वारा 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को होती है और इसका जो एमरजेंस है यानी कि European Union का जो एमरजेंस है वह 1992 में देखा जा सकता है जब European steel and coal community की स्थापना की गई थी। इसका मोटो है यूनाइटेड इन डाइवर्सिटी और इसके फाउंडर मेंबर्स है Germany, Italy, France, Netherlands, Belgium and Luxembourg. और 2012 में European Union को नोबेल पीस प्राइज मिला था क्योंकि इसने यूरोप में पीस एंड डेमोक्रेसी को बढ़ावा दिया था। 31 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है ब्रेग्जिट डे क्योंकि इस दिन यूके ने घोषणा की थी European Union से बाहर होने की। वहीं जो यूके हैं उसने ब्रेग्जिट किया था 31 जनवरी 2020 को। इसकी करेंसी है यूरो और ख़ास बात यह है कि यूरो को लॉन्च किया गया था 1 जनवरी 1999 को, पर जो नेम है यूरो उसको ऑफिशियली एडॉप्ट किया गया था 16 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे को। और 1 जनवरी 2002 को जो फिजिकल यूरो नोट है और बैंक नोट्स है उनको प्रकाशित किया जाता है। और इसका जो हेडक्वार्टर्स है वह है ब्रुसेल्स, यानी कि बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में। और इसके टोटल प्रेजेंट में 27 मेंबर्स हैं।
अब हम European Union की हिस्ट्री को देख लेते हैं। तो ट्रीटी ऑफ पेरिस स्थापित होती है 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को। European coal and steel community की स्थापना होती है 23 जुलाई उन्नीस सौ बावन को। यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी की स्थापना होती है 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। ट्रीटी ऑफ रोम स्थापित की जाती है 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को और इफेक्ट में आती है 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को। सिंगल यूरोपियन एक्ट को पास किया जाता है 1 जुलाई उन्नीस सौ सतासी को। ट्रीटी ऑफ मास्ट्रिच होती है 7 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को, इफेक्ट में आती है 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। वहीं ट्रीटी ऑफ एम्स्टर्डम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ सतानवे को होती है, जो इफेक्ट में आती है 1 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को। ट्रीटी ऑफ नाइस पर साइन किए जाते हैं 26 फरवरी 2001 को और इफेक्ट में आती है 1 फरवरी 2003 को। वहीं ट्रीटी ऑफ लिस्बन 13 दिसंबर 2007 को होती है और इफेक्ट में आती है दिसंबर 2009 को। क्वेश्चन नंबर 4 बेस्ड है SAARC के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 4 ये कहता है कि which of the following gave the proposal of setting up a regional body named SAARC. तो आपके पास ऑप्शंस है A, B, C and D. Basically जो क्वेश्चन नंबर 4 है वो ये कह रहा है कि जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन SAARC है उसको स्थापित करने का जो प्रपोजल है निम्नलिखित में से किसने दिया था। तो आपको जो स्क्रीन में ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं इनमें से जो आपको सही लगता है उसको आप टिक कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है सी, यानी कि जिया उर रहमान ने ही जो SAARC का आइडिया है उसको दिया था। अब हम SAARC को डिटेल में समझ लेते हैं। तो SAARC का जो आइडिया है उसको पहली बार प्रपोज किया था बांग्लादेश के रूलर जिया उर रहमान ने 1979 में, और इसकी स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1985 को। और इसका उद्देश्य जो है वह है साउथ एशिया के पीपल, उनका वेलफेयर करना, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ में इम्प्रूव करना, वहीं इस क्षेत्र की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको भी बढ़ावा देना है। इसका सेक्रेटरीट है नेपाल के काठमांडू में। इसके वर्तमान समय में 8 मेंबर्स है, जिनमें प्रमुख है Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. वहीं नोट करने वाली बात यह है कि जो फोर्टीन्थ न्यू दिल्ली समिट हुई थी SAARC की 2007 में, उसमें अफगानिस्तान SAARC में जुड़ा था और SAARC की फर्स्ट समिट हुई थी 7 से 8 दिसंबर 1985 को बांग्लादेश के ढाका में। और 19वां जो SAARC समिट जो पाकिस्तान में आयोजित होने वाला था उसको उरी अटैक की वजह से इंडिया ने रिजेक्ट कर दिया था। और 2022 में SAARC की जो अध्यक्षता है वो नेपाल के पास है। वहीं SAARC के 9 ऑब्जर्वर्स कंट्रीज भी है, जिनमें प्रमुख है Australia, China, European Union, Iran, Japan, Mauritius, Myanmar, South Korea and United States.
अब हम SAARC के प्रमुख इंस्टीट्यूशंस को देख लेते हैं। साउथ एशियन यूनिवर्सिटी लोकेटेड है इंडिया में। South Asian regional standards organisation स्थापित है ढाका। वहीं SAARC डेवलपमेंट फंड की स्थापना भूटान में की गई है। SAARC आर्बिट्रेशन काउंसिल की स्थापना पाकिस्तान में की गई है। SAARC Asian agricultural information centre की स्थापना ढाका में की गई है। SAARC Asian weather research centre की स्थापना ढाका में की गई है। SAARC एशियन कल्चरल सेंटर की स्थापना श्रीलंका में की गई है। SAARC human research development centre की स्थापना इस्लामाबाद में की गई है। वहीं SAARC एशियन इंफॉर्मेशन सेंटर की स्थापना नेपाल में की गई है। अब हम साफ्टा को भी डिटेल में समझ लेते हैं। इसका पूरा नाम है South Asian free trade area, जिसकी स्थापना हुई थी 6 जनवरी 2004 को। और इसकी स्थापना SAARC की जो बारहवीं समिट पाकिस्तान के इस्लामाबाद में हुई थी, वहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी। और ये अस्तित्व में आया था 1 जनवरी 2006 से। और ख़ास बात यह है कि इसने रिप्लेस किया था South Asian preferential trade agreement को, यानी कि साफ्टा को। और साफ्टा एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है SAARC का। अब हम BIMSTEC को भी अच्छे से समझ लेते हैं। तो इसका पूरा नाम है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. इसका हेडक्वार्टर है बांग्लादेश के ढाका में और इसकी स्थापना हुई थी 6 जून उन्नीस सौ सतानवे को। और इसको देखा जा रहा है SAARC के एक विकल्प के रूप में। और ऐसा भी माना जाता है कि यह ASEAN और SAARC के बीच एक ब्रिज के रूप में है, यानी कि काम कर रहा है एक ब्रिज के रूप में। और ख़ास बात यह है कि जो BIMSTEC है वो साउथ एशियन और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ है, उनका एक इंटर रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जिनके देशों को आप BIMSTEC के पहले नाम से याद रख सकते हैं, जैसे बी से बांग्लादेश, भूटान, आई से इंडिया, एम से म्यांमार, एस से श्रीलंका, टी से थाईलैंड, ई से आता है इकोनॉमिक, सी से आता है कॉपरेशन। बस आपको एक ही याद रखना है, Nepal. Question number five based है OPEC के ऊपर, यानी कि इस क्वेश्चन में आपको OPEC के बारे में जो गलत ऑप्शन है उसको चूज करना है। तो ये रहे आपके पास options A, B, C and D. तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। OPEC की स्थापना हुई थी 14 सितंबर 1960 को बगदाद में और इसको पांच देशों के द्वारा स्थापित किया गया था, जिनमें Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Venezuela शामिल थे। और इसके फाउंडर्स थे Juan Pablo Perez, Alfonso Abdullah Tariki. और इसका हेडक्वार्टर है ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में। और 1965 से पहले इसका जो हेडक्वार्टर था वह स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित था। और करंटली OPEC में जो कंट्रीज़ है वे तेरह हैं, जिनमें प्रमुख है Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia and United Arab Emirates and Venezuela.
क्वेश्चन नंबर सिक्स बेस्ड है कुछ इंपॉर्टेंट जी ग्रुप्स जिनको आपको आपस में मैच करना है, यानी कि एक तरफ दे रखे हैं ग्रुप, दूसरी तरफ उनके फॉर्मेशन ईयर, तो आपको मैच करना है, जैसे G seven, G fifteen, G twenty and G seventy seven. तो ये है आपके options A, B, C and D. तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी। जी ग्रुप में हम सबसे पहले अब G7 को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। तो जो G7 है इसको सेटअप किया गया था 1975 में, और जो G7 है ये बेसिकली एक ऐसा इनफॉर्मल ग्रुप है, ऐसी सेवन वर्ल्ड की मोस्ट एडवांस्ड इकोनॉमीज़ या फिर कंट्रीज़ का जो साल में मिलती है, और जितने भी जो इश्यूज़ होते हैं, चाहे वो ग्लोबल इकोनॉमिक पॉलिसी हो या फिर ट्रांसनेशनल इश्यूज़ हो, उनको समाधान करने के लिए, उनके ऊपर बातचीत करने के लिए मिलती है। इसमें सेवन मेंबर्स है, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK and US. और ख़ास बात यह है कि क्रीमिया के इशू को लेकर 2014 में जो रशिया है उसको सस्पेंड कर दिया गया था। नेक्स्ट ग्रुप का नाम आता है G-15 और इसकी स्थापना हुई थी सितंबर 1989 को। इसका हेडक्वार्टर स्थापित है स्विट्ज़रलैंड के जेनेवा में, और ये स्थापित किया गया था जो नाइन्थ नैम समिट हुई थी बेलग्रेड यानी कि यूगोस्लाविया में, वहाँ पर ये स्थापित किया गया था सितंबर 1989 को। और जो G-15 ग्रुप है ये लैटिन अमेरिकन, अफ्रीकन और एशियन कंट्री के द्वारा स्थापित किया गया था, ताकि जो कॉमन गोल हैं कुछ, चाहे वो ग्रोथ को लेके हो, प्रॉस्पेरिटी को लेके हो, उनको एस्टेब्लिश किया जाए। और ये फोकस करता है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट अच्छे से हो सके, ट्रेड और टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दिया जा सके। और इसके प्रमुख मेंबर्स हैं Algeria, Argentina, Brazil, Chile, Egypt, India, Indonesia, Iran, Jamaica, Kenya, Malaysia, Mexico, Nigeria, Senegal, Sri Lanka, Venezuela and Zimbabwe. Next G group आता है G-20 और इसकी स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1999 को। और जो ग्रुप 20 है या फिर जिसे हम ग्रुप ऑफ 20 कहते हैं, ये बेसिकली इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जिसमें 19 कंट्रीज एंड European Union शामिल है। और इसका जो पर्पज़ है वो है bring together systematically important industrialised and developing economies to discuss key issues in the global economy. और G-20 जो है ये एक ऐसा ग्रुप है जो अपने अंदर शामिल करता है वर्ल्ड की बड़ी इकोनॉमीज़ को, including both industrialized and developing nations, and accounts for around 90% of gross world product। और 75 से लेकर 85 जो इंटरनेशनल ट्रेड होता है और जो two third of the global population भी इसमें शामिल होती है।
और इसमें जो हाफ ऑफ द वर्ल्ड का एरिया है, यानी कि 50% जो लैंड एरिया है, इन कंट्रीज़ में शामिल होता है। और इसके 20 मेंबर्स है Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, UK, US and European Union. अब हम बात कर लेते हैं ग्रुप 77 की। तो इसकी स्थापना की गई थी जून 15 को 1964 को 22 नॉन अलाइंड मूवमेंट के जो स्टेट्स हैं उनके द्वारा। और अगर हम बात करें, ये एक ऐसा ग्रुप है जिनमें जो विकासशील देश हैं वे शामिल होते हैं, उनके द्वारा, यानी कि जो 77 स्टेट्स है डेवलपिंग नेशंस, उनके द्वारा इसको साइन किया गया था, बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर यूएस के न्यूयॉर्क में है और इसका जो पर्पज़ है वो है to provide a forum for developing nations to promote their economic interest. और इसके जो करंट चेयर है वो पाकिस्तान के पास है। इसके वर्तमान में 134 मेंबर्स है और इसकी जो फर्स्ट मेजर मीटिंग हुई थी वो अल्जीरियस में हुई थी 1967 में और इसकी अध्यक्षता की थी रॉल प्रेविश ने। क्वेश्चन नंबर सेवन बेस्ड है ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस के बारे में जितनी भी स्टेटमेंट्स हैं उनके बारे में गलत जो स्टेटमेंट्स हैं उनको चूज करना है। जैसे आपके पास कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई है। पहली, the Bretton Woods conference held in Bretton Woods, New Hampshire, US from 1 to 22 July 1944। दूसरी स्टेटमेंट है IMF, World Bank, GATT known as Bretton Woods institutions. तीसरी है World Bank and IMF also known as twin sisters. On 1 January 1995 GATT replaced by the WTO। तो ये आपके पास कुछ स्टेटमेंट्स है और आपके पास ऑप्शंस है। तो जो भी आपको लगता है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स है और सही ऑप्शन है उसको आप चूज कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो डी होगा, यानी कि जितनी भी स्टेटमेंट्स यहाँ दी हुई है ये सही है। अब हम ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस के बारे में डिटेल में समझ लेते हैं। तो जो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस है वो हुई थी ब्रेटन वुड्स में, यानी कि न्यू हैम्पशायर जो यूएस है वहाँ पर, और ये चली थी 1 से 22 जुलाई 1944 तक। और IMF, World Bank, ये तीनों जितनी भी संस्थाएं हैं और साथ में गैट, इनको जाना जाता है ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस। वहीं World Bank एंड IMF को जाना जाता है ट्विन सिस्टर्स के रूप में। और 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को गैट को WTO ने रिप्लेस किया था। वहीं IMF, World Bank and GATT को भी थ्री सिस्टर्स के रूप में जाना जाता है। और सबसे बड़ी बात यह है जो आपको याद रखनी है कि जो ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस का आइडिया है उसको दिया था हैरी डेक्स्टर वाइट और जॉन मेनार्ड कीन्स ने।
अब हम IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को डिटेल में समझ लेते हैं। तो इसकी स्थापना हुई थी 27 दिसंबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर है यूएस के वॉशिंगटन डीसी में। इसकी वर्तमान में 190 कंट्रीज़ मेंबर्स है, यानी कि 189 कंट्रीज़ है और एक कोसोवो है, यानी कि यूएन की जो 189 कंट्रीज़ है वो इसमें शामिल है और कोसोवो जो कि यूएन में नहीं है वो भी इसमें शामिल है। और इसके फर्स्ट डिप्यूटी जो मैनेजिंग डायरेक्टर थे वे थे गीता गोपीनाथ। और जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है ये एक ऐसी एजेंसी है United Nations की जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशन है वो है, जो वित्तीय जो मामले हैं इंटरनेशनल से जुड़े उसके संबंध में ये डिस्कस करता है। और इसका जो पर्पज़ है वो है promote international monetary cooperation, facilitate international trade, foster sustainable economic growth, make resources available to members experiencing balance of payment difficulties, prevent and assist with recovery from international financial crisis. Bretton Woods institutions में दूसरी इंस्टीट्यूशन आती है World Bank. तो इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर 1945 को और इसका हेडक्वार्टर भी यूएस के वॉशिंगटन डीसी में है। इसके भी 189 मेंबर्स है। और ख़ास बात यह है कि जो World Bank है ये एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि लोन्स देता है, ग्रांट्स देता है ऐसी गवर्नमेंट्स को या फिर ऐसी जो मिडल इनकम कंट्रीज़ होती है जो कुछ प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हैं, कुछ रिकंस्ट्रक्शन करना चाहती है। और ख़ास बात यह है कि जो World Bank है ये कलेक्टिव नेम है International Bank of Reconstruction and Development यानी कि IBRD and International Development Association IDA। और जो आईडीए है इसकी स्थापना हुई थी 1960 को। ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन की अगली जो इंस्टीट्यूशन है उसका नाम GATT है यानी कि WTO है। तो GATT की पूरी फुल फॉर्म है General Agreement on Tariffs and Trade, जो कि एस्टेब्लिश हुआ था जेनेवा में 30 अक्टूबर उन्नीस को। इसका ऑब्जेक्टिव है प्रमोट इंटरनेशनल ट्रेड। और 1 जनवरी उन्नीस को GATT को रिप्लेस किया गया था WTO के द्वारा। और WTO का जो हेडक्वार्टर है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसके वर्तमान में 164 मेंबर्स है। और जो WTO है ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रेगुलेट एंड फैसिलिटेट करता है इंटरनेशनल ट्रेड को। और ख़ास बात यह है कि जो WTO है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है। और 1986 से उन्नीस सौ चौरानवे के बीच जो उरुग्वे राउंड हुआ था उसी की वजह से WTO की क्रिएशन हुई थी। क्वेश्चन नंबर एट बेस्ड है BRICS के ऊपर। तो इसमें आपको BRICS की जो फॉर्मेशंस ईयर है उनको मैच करना है। जैसे एक तरफ BRICS है, दूसरी तरफ उसकी फॉर्मेशन डेट है, जैसे रिक, ब्रिक एंड BRICS. तो ये है आपके options A, B, C and D. तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी।
अब हम BRICS को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। तो सबसे पहले रिक की स्थापना होती है 1998 को, जिनमें रशिया, इंडिया एंड चाइना शामिल होते हैं। उसके बाद फिर ब्रिक की स्थापना 2007 में होती है, यानी कि ब्राज़ील इसमें नया मेंबर जुड़ता है और रिक से ये ब्रिक बन जाता है। और उसके बाद फिर जो ब्रिक है वो BRICS में तब्दील हो जाता है, क्योंकि इसमें साउथ अफ्रीका ऐड हो जाता है, तो जो ब्रिक है वो BRICS में शामिल हो जाता है। और नोट करने वाली बात यह भी है कि जो रिक की स्थापना है वो रशिया, इंडिया एंड चाइना ने आपस में social, political and economic cooperation को स्थापित करने के लिए की थी। और जो टर्म है ब्रिक, इसको कॉइन किया था जिम ओनेल और रूपा जो पुरुषोत्तमन है, इन्होंने 2006 में और 2001 में। और BRICS की जो समिट हुई थी फर्स्ट, वो हुई थी 2009 में रशिया में, थर्टींथ समिट हुई थी 2021 में इंडिया में, और जो फिफ्टींथ समिट है वो होगी साउथ अफ्रीका में 2023 को। क्वेश्चन नंबर नाइन बेस्ड है African Union के बारे में। तो इसमें आपको उस ऑप्शन को छांटना है जो सही है African Union के बारे में, जैसे the African Union was announced in the Sirte Declaration in Sirte, Libya on 9 September 99। और अगला है finally it founded on 9 July 2001। अगला है it replace the Organization of African Unity. और अगला है its headquarters located in Addis Ababa, Ethiopia. तो आपके पास ऑप्शंस है, जो भी आपको लगता है सही आंसर हो सकता है उसको टिक कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बी। अब हम African Union को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। तो जो African Union है इसको अनाउंस्ड, यानी कि इसकी अनाउंसमेंट की गई थी सिरते डिक्लेरेशन इन सिरते, यानी कि लीबिया के जो सिरते शहर है वहाँ पर, और ये की गई थी 9 सितंबर 1999 को। और इसको फाइनली फाउंड किया जाता है 9 जुलाई 2002 को। और इसने रिप्लेस किया था ऑर्गेनाइजेशन ऑफ African यूनिटी, जिसकी स्थापना उन्नीस को हुई थी, और इसका हेडक्वार्टर है इथियोपिया के आदिस अबाबा में। और African Union एक कॉन्टिनेंटल यूनियन है जिसमें 55 मेंबर स्टेट है जो कि अफ्रीका कॉन्टिनेंट से आते हैं। और इसकी जो लेजिस्लेटिव बॉडी है उसका नाम है पैन अफ्रीकन पार्लियामेंट। और जो थर्टी फिफ्थ समिट हुई थी African Union की, ये 20 से 21 जनवरी 2022 को हुई थी इथियोपिया यानी कि आदिस अबाबा की राजधानी में। क्वेश्चन नंबर 10 बेस्ड है Shanghai Cooperation Organization के ऊपर, यानी कि इसमें आपको Shanghai Cooperation Organization के बारे में गलत जो ऑप्शन है यानी कि गलत जो स्टेटमेंट्स हैं उनको चूज करना है। जैसे SCO formed on 15 June 2001, India got membership of SCO in 2018, Pakistan is not a member of SCO, SCO is the world's largest regional group. तो आपके पास ऑप्शन है ये, जो भी आपको लगता है कि सही आंसर हो सकता है उसको आप टिक कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर है बी। अब हम Shanghai Cooperation Organization को भी डिटेल में समझ लेते हैं। तो एससीओ की स्थापना हुई थी 15 जून 2001 को और जो एससीओ है ये एक Eurasian political economic and security organisation है जिसका हेडक्वार्टर स्थित है चाइना के बीजिंग में और वर्तमान में इसके 8 मेंबर्स हैं जिनमें शामिल है China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan and Uzbekistan. वहीं इंडिया एंड पाकिस्तान दोनों को 2017 में इसकी मेंबरशिप मिली थी। और जो एससीओ है ये शंघाई 5 का सक्सेसर है जो कि एक म्यूचुअल सिक्योरिटी एग्रीमेंट था जिसे 1996 में स्थापित किया गया था China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan के द्वारा। और ख़ास बात यह कि जो जियोग्राफिकल एरिया की दृष्टि और पॉपुलेशन की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये लार्जेस्ट रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 60% के लगभग यूरेशिया का जो एरिया है उसको कवर करता है और 40% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन को अपने अंदर शामिल करता है और विश्व की जो 30% जीडीपी है उसमें भी ये पार्टिसिपेट यानी कि भागीदारी करता है।